Hello friends, welcome to my YouTube channel, I am Arbaaz. तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास टेंथ के प्रश्नावली 8.1 का क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन कह रहा है आकृति 8.1 में सबसे पहले आकृति 8.13 में आपको देखना है। तो आकृति 8.13 यहाँ पे बना हुआ है, तो इसको सबसे पहले समझते हैं, उसके बाद आगे का काम हम लोग करेंगे। इस आकृति 8.13 में ये है कि एक समकोण त्रिभुज बनाया हुआ है जिसका नाम है पी क्यू आर, और इसमें ये भी देख पा रहे हैं इसका मतलब होता है 90 डिग्री। यहाँ पे ये 90 डिग्री है और 90 डिग्री के सामने वाला हमेशा क्या होता है, तो ये कर्ण होता है जिसको एच से सूचित करते हैं। अब कर्ण हमारा 13 सेंटीमीटर है, ठीक है, और पी से क्यू, पी से क्यू 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है और पी से आर है 13 सेंटीमीटर। तो एक समकोण त्रिभुज में तीन भुजा होती है, पी क्यू, क्यू आर और आर पी। ये तीनों भुजा पता होना चाहिए, जिसमें से पी क्यू पता है और पी आर पता है। तो क्यू आर निकालना होगा क्योंकि क्यू आर पता नहीं है, तो इसको निकालेंगे, उसके बाद आगे का काम करेंगे। तो क्यू आर कैसे निकलेगा, तो ये पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो हमने आकृति को देखकर ये लिख दिया कि आकृति में ये दिया हुआ है कि P से Q, PQ 12 centimetre है और P से R, PR कितना है 13 सेंटीमीटर। तो QR निकालना होगा, तो QR कैसे निकलेगा, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर। और आपको मालूम है कि 90 डिग्री के सामने वाला कर्ण होता है और जो सीधा स्ट्रेट एकदम सीधा लंब कह सकते हैं, पूरा एकदम सीधा जो खड़ा होता है उसको बोलते हैं लंब, जिसको हम लोग पी से सूचित करते हैं, और ये नीचे क्यू से आर, ये आपका आधार जिसको पी बी से सूचित करते हैं। तो यहाँ पे कर्ण हमारा कौन है, तो पी से आर, पी आर हमारा कर्ण हो गया, तो कर्ण का स्क्वायर। लंब क्या है, पी से क्यू, पी क्यू आपका लंब हो गया। आधार क्या है, तो क्यू आर हमारा आधार है। अब यहाँ पे पी आर का मान दिया हुआ है तो तेरह बैठा दिए, यहाँ पे स्क्वायर इसलिए स्क्वायर, पी क्यू का मान पता है बारह का स्क्वायर हो जाएगा, और क्यू आर हमको निकालना है तो एज it is इसी तरीके से सेम उतार देंगे। अब यहाँ पे तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर बराबर बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, जैसे कि हमने वर्ग संख्या में आपको बताया था इंट्रोडक्शन पार्ट में परिचय में, और क्यू आर यहाँ पे ऐसे ही उतार देंगे। और आपको ये बात मालूम है, कोई नंबर यहाँ पे देखो ये प्लस में है, वो साइड जाएगा तो क्या चीज़ में बन जाएगा, तो माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ पे एक सौ उनहत्तर वैसे ही लिख देंगे, ये प्लस इधर बराबर के ये साइड आकर के माइनस एक सौ चौवालीस हो जाएगा, फिर बराबर लिखेंगे और यहाँ पे क्यू आर का स्क्वायर वैसे ही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा स्टूडेंट। अब यहाँ पे नौ में से चार जाएगा तो कितना बचेगा पाँच, और छः में चार जाएगा दो, एक में एक घटाएंगे तो जीरो बच जाएगा। अब यहाँ पे क्यू आर का स्क्वायर ऐसे ही हो जाएगा। अब थोड़ा सा इसको हम सरिया करके लिखते हैं, है ना। पहले लिख देते हैं क्यू आर का स्क्वायर बराबर पच्चीस, बस थोड़ा सा सरिया दिया हमने। और आपको मालूम है स्क्वायर वो साइड जाता तो रूट बन जाता है, तो Q R is equal to क्या हो जाएगा, स्क्वायर वो साइड जाएगा तो रूट बन जाएगा, रूट अंडर पच्चीस। और पच्चीस किसका स्क्वायर होता है, तो आपको ये बात अच्छे से मालूम है कि पच्चीस पाँच का स्क्वायर है, मतलब पाँच गुने पाँच। और आपको ये बात मालूम है दो पाँच में से एक पाँच बाहर आ जाएगा, तो क्यू आर बराबर क्या हो जाएगा, पाँच सेंटीमीटर। मतलब आपको ये बात क्लियर हो गया कि फिगर में आप देख सकते हो क्यू से आर, क्यू से आर ये पाँच सेंटीमीटर है, कितना है, पाँच सेंटीमीटर है, पी क्यू बारह सेंटीमीटर है और पी से आर ये तेरह सेंटीमीटर है। तो ये हमने पाइथागोरस प्रमेय से निकाला है, आप ये देख के समझ सकते हैं अच्छे तरीके से। अगर ना समझ में आए तो बैक करके फिर से आप वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग आगे का पार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता चल गया कि क्यू आर हमारा पाँच सेंटीमीटर है और एक त्रिभुज में तीन भुजा पता होना चाहिए, पी क्यू बारह सेंटीमीटर ये पता चल गया है, ये पहले से पता था, और क्यू आर पच्चीस पाँच सेंटीमीटर जो कि पता चल चुका है, और पी आर पहले से दिया हुआ था तेरह सेंटीमीटर, मतलब बारह सेंटीमीटर तेरह सेंटीमीटर ये पहले से दिया हुआ था। हम लोग यहाँ पाइथागोरस प्रमेय से पाँच सेंटीमीटर निकाल चुके हैं। तो चलिए आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि tan P minus cot R इसका मान निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। अब देखिए क्वेश्चन में कह रहा था कि tan P minus cot R इसका मान निकालना है, लेकिन आपको इस त्रिभुज की मदद से समझ समझ में आएगा। जैसा कि आकृति 8.1 में दिया हुआ था कि P से Q 12 centimetre है, P से R 13 centimetre है। हम लोग पाइथागोरस से क्यू आर 5 सेंटीमीटर निकाल लिए, यही सेम फिगर को हमने यहाँ पे बनाया है। अब यहाँ पे दो फिगर क्यों बनाया है इसका रीज़न मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले टेन पी, यहाँ पे थीटा एक के पास पी के पास है और कॉट आर और यहाँ पे एक के पास थीटा आर के पास है, तो थीटा अलग अलग होने के कारण त्रिभुज अलग अलग बनाया है मैंने। अब देखो होगा क्या इससे, टेन पी मतलब थीटा कहाँ पे है, तो यहाँ पे है, पी के पास थीटा है, तो यहाँ थीटा, और थीटा के सामने क्या होता है, तो थीटा के सामने पी होता है, पी का मतलब लंब, और उसके बाद 90 डिग्री के सामने वाला तो कर्ण होता है, और ये आपका आधार हो गया, ठीक है। तो टेन पी त्रिकोणमिति अनुपात में आपको मैंने बताया था कि टेन थीटा बराबर होता है पी बटे बी, लंब बटे लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो माइनस, अब यहाँ पे देखते हैं माइनस कॉट आर, अब अब यहाँ पे आर थीटा कहाँ पे है, तो आर के पास में है, थीटा आर के पास में है, थीटा आर के पास में है, यहाँ पे थीटा है, तो इसके सामने वाला क्या हो जाएगा, तो ये पी हो जाएगा। ये 90 डिग्री के सामने वाला तो हमेशा कर्ण होता है, तो बाकी बचा क्या हो जाएगा, बी, बी का मान पाँच, पी का मान बारह और एच आपका तेरह हो गया। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कॉट थीटा का फॉर्मूला होता है इसका जस्ट उल्टा, आपको मैंने त्रिकोणमिति अनुपात में बताया था, इसका फॉर्मूला कॉट थीटा का होता है बी बटे पी, मतलब आधार बटे लंब। अब जरा टेन पी इस ट्रायंगल में, इस त्रिभुज में आप देख के बताएंगे P कितना है तो P पाँच है तो बैठा देंगे, और B कितना है, आधार यहाँ पे कितना है तो बारह है, माइनस अब कॉट आर, कॉट आर जहाँ पे थीटा के पास मतलब आर के पास थीटा है तो हम लोग इस त्रिभुज में देखेंगे, तो यहाँ पे बी कितना है तो यहाँ पे बी है पाँच, तो पाँच बैठा देंगे, और पी कितना यहाँ पे है बारह। देखिए आपको एक बात मालूम है, प्लस पाँच माइनस पाँच, प्लस पाँच माइनस पाँच कट के होता है जीरो, दो में से दो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा जीरो। उसी तरीके से पाँच बटे बारह में से पाँच बटे बारह को घटाएंगे तो इसका मान क्या हो जाएगा जीरो। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया है जीरो। तो आपको I hope ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कहें करें, क्योंकि हमने इस वीडियो को अच्छे से एक्सप्लेन करा है, है ना। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.